Hello and welcome to Unacademy. क्या हाल चाल है आप सभी के स्टूडेंट्स? आज unacademy इंडिया में UPSC CSE की तैयारी का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। अगर आप unacademy को सब्सक्राइब करते हो तो आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे ये देखिए। मेरे साथ साथ आपको इंडिया के बेस्ट एडुकेटर से और बेस्ट UPSC CSE टीम से पढ़ने का मौका मिलेगा। मेरा नाम है Naveen Tanwar, six year of teaching experience है, सिक्स टाइम मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर हूं, geography से मैंने मास्टर्स किया है और geography से ही यूजीसी नेट एंड जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूं। अगर आप लोगों को मेरी यूट्यूब क्लासेस का पीडीएफ चाहिए, नोटिफिकेशन चाहिए, स्पेशल क्लासेस का पीडीएफ नोटिफिकेशन चाहिए तो ये टेलीग्राम चैनल है unacademy अंडरस्कोर naveen tanwar, आप इसे जरूर ज्वाइन कीजिए। और अगर सब्सक्रिप्शन लेने से पहले आपको किसी भी तरह का डाउट है तो आप एक बार इस चैनल पे मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये एक प्राइस हाइक हो रहा है स्टूडेंट, देखिए ये देखो 9 दिसंबर 2021 unacademy का एनुअल सब्सक्रिप्शन फी, यानी कि unacademy Subscription की फीस बढ़ने वाली है, बढ़ने वाली है। तो जो भी बच्चा 9 दिसंबर से पहले ले लेता है उसको बढ़ी हुई फीस पे नहीं करनी होगी और उसके साथ ही साथ आपको 3 महीने का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन भी मिलेगा। यानी कि जो बच्चा साल भर का ले रहा है उसको 12 प्लस 3 15 महीने का सब्सक्रिप्शन मिलेगा। जो 2 साल का ले रहा है उसको 27 महीने का और जो 3 साल का ले रहा है उसको 39 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन मिलेगा। और उसके साथ ही देखिए 5 दिसंबर के दिन जो परसों unacademy Combat होगा, सुबह 11 बजे 60 मिनट में 56 क्वेश्चन होंगे। 4 करोड़ रुपए की स्कॉलरशिप का पूल है। टॉप 3 बच्चों को 100% स्कॉलरशिप मिलेगी। उसके बाद रैंक 4 से लेके 500 तक 75%, 50% और 25% का आपको स्कॉलरशिप डिस्काउंट मिलेगा। और अगर आप इसके लिए पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। मेरा कोड NAVEEN1 अप्लाई करके आप इस टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उसके साथ ही फ्री टेस्ट सीरीज है। unacademy Combat आप जानते हो हर संडे सुबह 11 बजे होता है। उसके बाद top T twenty daily current affairs होंगे, 15 एमसीक्यू 15 मिनट में, हिंदी इंग्लिश दोनों में होते हैं, मंडे से फ्राइडे इवनिंग में 7:30 पीएम। उसके बाद अभियान है, डेली स्टैटिक क्विज होते हैं, 15 एमसीक्यू 15 मिनट में होते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में होंगे, मंडे से फ्राइडे सुबह 10 बजे ये होते हैं। जो भी बच्चा वन टाइम पेमेंट नहीं कर सकता, ईएमआई में आप सब्सक्रिप्शन को अमाउंट को पे करना चाहते हो तो unacademy आपको लोन की फैसिलिटी देता है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको एक गूगल फॉर्म मिलेगा, उसको भर दीजिए। उस फॉर्म के अंदर एक रेफरल कोड मांगेगा, वो ये है NAVEEN1। जो बच्चा चाहते हैं कि नवीन सर के थ्रू Unacademy पे आना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपको मेरी मेंटरशिप मिले, तो NAVEEN1 कोड ही अप्लाई करना है। अगर आपके पास लोन टीम का फोन आता है तो आपको बोलना है कि NAVEEN1 कोड ही लगाना है, ये आपको ही सुनिश्चित कराना है। इसमें क्या होगा, आपको जीरो इंटरेस्ट रेट होगा, दो घंटे में अप्रूव हो जाएगा, मिनिमम पेपर वर्क है और फ्लेक्सिबल टेन्योर है, इजी ईएमआई में आप इसको पे कर सकते हैं। उसके साथ ही आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आप जानते हो आपको अलग से एक मेंटोर मिलता है, आपकी पढ़ाई यहां से सीधा यहां आ जाती है, क्योंकि एक UPSC CSE का एक्सपर्ट हर वक्त आपके साथ रहता है। तो लाइव मेंटरिंग होता है, पर्सनलाइज्ड लर्निंग, सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स आपके साथ होते हैं, स्टडी प्लान बनेंगे आपके लिए, और मेंस का question and answer writing practice. ये देखो सबसे बड़ा चैलेंज है आंसर राइटिंग, डेली बेसिस पे आंसर राइटिंग आपसे कराई जाएगी। यहां पे mains question and answer writing practice है, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में है, लेकिन ये बात ध्यान रखना। उसके साथ अगर कोई बच्चा सिर्फ जनरल स्टडीज का सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है तो आप प्लस या आइकॉनिक कोई भी ऑप्शन चूज कर सकते हैं। प्लस सिक्स मंथ से थ्री ईयर है, लेकिन जब भी ले मिनिमम वन ईयर का ही लेना है, वन टू थ्री, उसके बाद कितना भी जा सकते हैं। मेरा कोड लगाओगे फिर से टेन परसेंट डिस्काउंट, मेरी मेंटरशिप मिलेगी। आइकॉनिक में भी एक साल, दो साल, तीन साल, जैसे एक साल का चौहत्तर हजार पांच सौ है, ये आपको सड़सठ हजार पचास में पड़ेगा अगर आप मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 लगाते हैं। और उसके साथ ही अगर आपका ऑप्शनल geography है, geography अगर आपका ऑप्शनल है तो उसमें आपको करना क्या है, NAVEEN1 कोड लगा के आप प्लस पे मेरा geography ऑप्शनल का भूगोल वैकल्पिक विषय का कोर्स चल रहा है, आप इसमें इसको ज्वाइन कर लीजिए। ऑलरेडी फिफ्टी लेक्चर आ चुके हैं, जल्द से जल्द ज्वाइन करें। जो बच्चा दो हज़ार बाईस तेईस के लिए बहुत ज्यादा सीरियस है उसके लिए अभी सबसे ज्यादा उपयुक्त टाइम है कि वो ऑप्शनल का सब्सक्रिप्शन ले। अब वैसे आप NAVEEN1 कोड unacademy के किसी भी सब्सक्रिप्शन में लगा सकते हैं, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। आठ दिसंबर से नए बैच शुरू हो रहे हैं दो हज़ार बाईस के लिए, दो हज़ार तेईस के लिए। और अभी हमारा session है भूगोल मुख्य परीक्षा का, हमारा ये session चल रहा है। पहले आपके हालचाल जान लेते हैं, क्या हाल है आप सभी बच्चों के, जल्दी से बताइए कैसे हैं आप सभी लोग। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। चले शुरुआत करें session की। बिंदास है, बढ़िया है, ओके।
हमारा मेंस 2021 और 22 के लिए ये हमारा टॉपिक चल रहा है। एक UPSC का क्वेश्चन देखते हैं। देखो प्रश्न क्या है, UPSC क्या पूछता है। ये 2000 UPSC Mains 2014 का क्वेश्चन है ना। क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन हालांकि बहुत सिंपल है लेकिन इसका आंसर उतना ही टिपिकल है, ये बात समझ में रखना। ये क्वेश्चन देखने में आसान लग रहा है लेकिन जब इसको लिखोगे ना, आपको इस ये इस क्वेश्चन की विशेषता ये है, पढ़ने में आपको लगेगा सब कुछ आपने पढ़ा हुआ है, लेकिन जब आप लिखने चलोगे तो लिखने में बड़ा चैलेंज है इस क्वेश्चन के आंसर को। क्वेश्चन क्या है देखो, क्या कारण है कि संसार के वलित पर्वत, जिनको आप फॉल्डेड माउंटेन बोलते हो, फॉल्डेड माउंटेन, फॉल्डेड माउंटेन्स, संसार के वलित पर्वत तंत्र महाद्वीपों के सीमांतों के साथ साथ अवस्थित है। यानी कि आपके जो फोल्डेड माउंटेन है, आपके जितने भी महाद्वीप है उसके किनारों पर मिलते हैं। सीमांत का मतलब मार्जिन, किनारा। एक तो ये कारण पूछता है आपसे, दूसरा ये पूछता है वलित पर्वतों का वैश्विक वितरण, जितने भी फोल्डेड माउंटेन है दुनिया में कहां कहां पे है और इनके वितरण और भूकंप और ज्वालामुखी के बीच का साहचर्य, यानी कि जैसे जैसे फोल्डेड माउंटेन है उन्हीं क्षेत्रों में आपका भूकंप भी आता है और ज्वालामुखी भी आता है। क्या कोरिलेशन है वो आपको बताना है, उजागर कीजिए। साढ़े बारह नंबर का क्वेश्चन है, 12.5 मार्क्स का क्वेश्चन है। ओके देखो, why are world's fold mountain systems located along the margins of continents, bring out the association between the uh, global distribution of fold mountain and earthquakes and volcanoes. ये तो बात हमें समझ में आ गई, प्लेट टेक्टोनिक पे ये क्वेश्चन है, है ना। इतना तो समझ में आ गया होगा कि ये प्रश्न पूछा गया प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी, और इसी साल दो क्वेश्चन आए थे प्लेट टेक्टोनिक पे। एक क्वेश्चन ये आया था और एक पूछा गया था इंडोनेशियाई और फिलीपींस द्वीप समूहों में ज्वालामुखी द्वीपों का संरचना उत्पत्ति कैसे होती है, वो मैं कल की क्लास में कराऊंगा। लेकिन मुद्दा ये है कि ये पूरा टॉपिक है हमारा प्लेट टेक्टोनिक के ऊपर। तो जिस बच्चे को प्लेट टेक्टोनिक पता है उस प्लेट टेक्टोनिक का पूरे थ्योरी को साढ़े बारह नंबर में लिख के समझाना और उसका अर्थक्वेक के साथ और ज्वालामुखी के साथ कोरिलेशन सेट करना, ये वास्तव में एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग टास्क है। ओके, ओके, क्या बोल रहे हैं आप लोग, जान लेते हैं आपकी। किसी तरह का कोई डाउट है आपको, एक बार सुन लेते हैं। आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है ना? अरे आप लोगों को मेरी आवाज सुनाई दे रही है? Okay, well done. तो इस प्रश्न को टैकल करते हैं बेटा। पहले मैं आपको दिखाता हूं वलित पर्वत कहां कहां पे है। ये वलित पर्वत है आपका, है ना। आप बोलोगे सर वलित पर्वत कैसे हो, हमने देखा नहीं है। तो वलन है, देखो इसमें, ये देखो, ये वलन पड़ा हुआ, ये वलित पर्वत है। ओके, ये फोल्ड है, फोल्ड है आपका, ये फोल्डेड माउंटेन है ये आपका। जैसे आप हाथ में पेपर को लोगे ना, एक एक कागज को लोगे, उसको दोनों साइड से आप ऐसे प्रेस करोगे तो वो कागज कागज ऐसे मुड़ जाएगा आपका, तो वो फोल्ड बोला जाता है। ये फोल्डेड माउंटेन है, फोल्डेड माउंटेन। देखो ये ये भी आपका फोल्डेड माउंटेन का ही एग्जाम्पल है। इसको भी आप फोल्डिंग माउंटेन, फोल्डेड माउंटेन ही बोलोगे। ये फोल्ड पड़े हुए हैं, ये देखो बहुत सारे फोल्ड पड़े हुए हैं, ये फोल्डेड माउंटेन है आपके, सब के सब ये फोल्डेड माउंटेन है। समझ में आ रहा है आपको? देखे होंगे आपने ऐसे पहाड़ जीवन में कभी ना कभी तो देखा ही होगा यार, है ना। ऐसा तो कोई इंसान नहीं है भारत में, क्योंकि खूब मिलता है भारत में। अच्छा, ये बच्चे बोल रहे हैं कि हाँ हमने देखा है। ओके चले, डन, आ जाओ। तो ये बनता कैसा है फोल्डेड माउंटेन? देखो, ये देखो, ये ये भी आपका यहां पे आप देख सकते हो फोल्ड पड़े हुए हैं, फोल्डेड माउंटेन है ये सब। यहां कहीं कहीं इनमें ज्वालामुखी की क्रियाएं भी देखने को मिलेगी। ये भी देखेंगे ज्वालामुखी क्यों आती है, ज्वालामुखी घटनाएं क्यों होती है। तो कहीं ना कहीं ये हमारा प्लेट टेक्टोनिक से जुड़ा हुआ कंप्लीट क्वेश्चन है, प्लेट टेक्टोनिक। ओके, तो शुरुआत करते हैं इस session की। पहले डिस्ट्रीब्यूशन देख लो। डिस्ट्रीब्यूशन क्या है? ये उत्तरी अमेरिका है, ये उत्तर अमेरिका है। इस उत्तर अमेरिका में है आपका रॉकीज माउंटेन। ये देखो फोल्डेड माउंटेन है और ये अमेरिका के सीमांत पे ही है, उत्तरी अमेरिका के सीमांत पे। यही क्वेश्चन है कि ज्यादातर महाद्वीपों के सीमांत पे क्यों है? ये दक्षिण अमेरिका है, दक्षिण अमेरिका है।
यहां पे आप देखिए एंडीज, ये एंडीज पर्वतमाला है, ये भी आपके महाद्वीप के सीमांत पे ही है, ये पूरा महाद्वीप है और इसी के मार्जिन पे है ये आपका एंडीज। इधर आ जाओ आप, इधर आपका एटलस माउंटेन है, ये देखो अफ्रीका के मार्जिन पे है। इधर आप देखो यूरोप की पर्वतमाला, ये पूरे जो आपके पर्वत है यहां पे, ये भी यूरोप के मार्जिन पे ही है, ये यूरोप है। ओके, ये ये एशिया है, है ना। यहां पे आपका हिमालय, ये हिमालय पर्वतमाला है। ओके, तो ये कहता है कि ये देखो, ये भी मार्जिन, ये भी मार्जिन, ये मार्जिन, ये मार्जिन, और इंडिया के केस में हमारी यूरेशियन और इंडियन प्लेट टकराई है, उसका थोड़ा सा यहां डिफरेंट है, कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल दो प्लेट है। तो ये देखो वलित पर्वतों का वितरण नजर आ रहा है। और एक खास खूबी और है इसी डायग्राम में, देखो बेटा यहां पे आपको डॉट डॉट करके मेजर वॉल्केनोज दिखाए गए हैं और ये डैश डैश करके आपको अर्थक्वेक दिखाए गए। तो देखो ये डैश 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 ये सब कुछ दिखाया हुआ है यहाँ पे, दिखाता हूं मैं आपको, ये समझो आप इस चीज को। यहीं पे देखो ये ये सब देखो, ये सब ये सब आपका अर्थक्वेक दिखाया गया कि ये क्षेत्र में अर्थक्वेक बहुत आता है। यहां पे अर्थक्वेक दिखाया गया बाजू बाजू में, बिल्कुल यहां पे भी अर्थक्वेक दिखाया गया, ये पूरा ऐसे करके दिखाया। यहां पे भी अर्थक्वेक है, ये पूरे क्षेत्र में अर्थक्वेक दिखाया गया है। साथ के साथ जो रेड रेड डॉट दिखाए गए ये सब के सब ये ज्वालामुखी है। यानी कि एक कोरिलेशन समझ में आ रहा है कि जहां पर ये वलित पर्वत है, युवा वलित पर्वत, यंग फॉल्डेड माउंटेन है, इन्हीं पर्वतों के निकटवर्ती क्षेत्र में भूकंप भी है और इन्हीं के इन्हीं वाले क्षेत्र में ज्वालामुखी भी है। ये बात समझ में आ रही है। तो UPSC बस आपसे यही पूछ रहा है कि कारण बता दो बस कि जहां ये युवा वलित पर्वत, पहली बात तो मार्जिन पे क्यों है, और दूसरी इन युवा वलित पर्वतों का और भूकंप का और ज्वालामुखी का आपस में क्या लेना देना है। Done, is it fine? Question समझ गए ना? अभी आप मुझे क्वेश्चन की डिमांड बता दो। क्वेश्चन की डिमांड तो आ गई ना आपको समझ में? क्वेश्चन की डिमांड समझ में आई? ओके, ये लिखना है हमें। क्वेश्चन की डिमांड सभी को समझ में आ गई। फाइन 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 बोल रहे, जल्दी से बताओ फिर आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन क्या पूछना चाह रहा है वो पहले क्लियर होना चाहिए।
ओके, चले अभी इसको शुरुआत करते हैं, अभी आ जाओ। तो ये पूरा का पूरी जो ये मार्जिन पे माउंटेन्स का होना, महाद्वीपों के किनारों पे फोल्डेड माउंटेन का होना, उसके बाद आपके ज्वालामुखी अर्थक्वेक को समझने के लिए हमें समझना होगा प्लेट टेक्टोनिक को। ये प्लेट और टेक्टोनिक क्या है, ये दोनों शब्दों को समझना होगा कि पहली बात तो ये प्लेट क्या होती है और फिर ये टेक्टोनिक क्या होता है, सबको समझेंगे आज प्लेट टेक्टोनिक। तो पहले ये देखते हैं कहां से आया है प्लेट टेक्टोनिक का थ्योरी। तो देखो प्लेट टेक्टोनिक की थ्योरी आई थी 1960s के डिकेड में आई थी, और उस टाइम पे देखो शुरुआत से ही मानव की एक प्रवृत्ति है कि वो खोज ही रहा है, वो लगातार प्रकृति के रहस्यों को खोजना चाहता है। तो हम शुरुआत से ये सोचते रहे, ये दर्शन का भी विषय रहा, ये भूगोल का भी विषय रहा, ये फिजिक्स का भी विषय रहा कि ये पूरी की पूरी पृथ्वी, ये पूरा ब्रह्मांड बना कैसे, और बने हैं तो फिर ये महाद्वीप महासागर कैसे बने। तो अभी तक का जो लेटेस्ट हमारे पास थ्योरी है महाद्वीपों, महासागरों, पर्वतों, पहाड़ों, पठारों, घाटियों की उत्पत्ति का, वो है हमारे पास प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी। 1960 के डिकेड में ये आया था। तो प्लेट सिद्धांत, विवर्तनिकी सिद्धांत हमारे क्रस्ट का निर्माण, पृथ्वी की ऊपरी क्रस्ट का निर्माण, उसका विनाश कैसे होते हैं, महासागर महाद्वीपों की उत्पत्ति कैसे हुई, महासागरीय कटकों का निर्माण कैसे हुआ, पर्वत निर्माण कैसे हुआ, भूकंप क्यों आते हैं, ज्वालामुखी प्रक्रियाएं क्यों आती है, इन सब का विश्लेषण करता है। और प्रश्न यही है बेटा, पर्वत निर्माण, भूकंप और ज्वालामुखी, तो प्लेट टेक्टोनिक। अगर क्वेश्चन किस पे आ जाता है, महाद्वीप महासागर की उत्पत्ति, तो भी आंसर में क्या चलेगा, प्लेट टेक्टोनिक ही चलना है। तो ये देखो, इसने कहा जो क्रस्ट है आपकी, क्रस्ट तो जानते हो ना, क्रस्ट जानते हो ना, मैं आपको बता देता हूं। ये पृथ्वी है, ये आपकी पृथ्वी है। अगर मैं इसका ऐसे क्रॉस सेक्शन निकालूं, थोड़ा हिस्सा निकाल लेता हूं, तो सबसे ऊपर है हमारी क्रस्ट, सबसे ऊपरी परत को फिर हम बोलते हैं मेंटल, और सबसे आंतरिक परत को बोलते हैं हम कोर। तो ये कह रहा है क्रस्ट, क्रस्ट के ऊपर बहुत सारी भ्रंश घाटियां से लेकर चट्टानों के वलित स्वरूप तक विश्लेषण इसी सिद्धांत से हम कर रहे हैं, प्लेट टेक्टोनिक से करेंगे। यह सार्वभौमिक सिद्धांत है और इस सिद्धांत की खास खूबी क्या है, यह हर महाद्वीपों पे लागू होता है। आप बोलोगे भ्रंश घाटी कैसे बनी, यह बता देगा दुनिया के अलग अलग क्षेत्रों में भ्रंश घाटी कैसे बनी। आप पूछोगे दुनिया के अलग अलग हिस्सों में फोल्डेड माउंटेन कैसे बने, ये बता देगा। ये बता देगा आज उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी America, Africa, Europe, Asia, Australia, Antarctica कैसे बने, इसके पास जवाब है।
इस सिद्धांत के पास अभी उन सारी चीजों का जवाब है। तो इसीलिए हम, क्योंकि ये पूरी पृथ्वी पर ही ये सिद्धांत काम कर रहा है, इसे हम ग्लोबल प्लेट टेक्टोनिक भी कह रहे हैं, सार्वभौमिक रूप से काम कर रहा है ये। तो इस शब्द जो प्लेट शब्द है, आप बोलोगे सर ये प्लेट क्या है? ये शब्द का इस्तेमाल टूजो विल्सन ने किया था, जिनका टाइम था 1908 से 93 के बीच, और 1960s के डिकेड में इन्होंने प्लेट शब्द को यूज किया। अभी मुद्दा मुद्दा ये है, सॉरी, कि ये प्लेट क्या है। यहां देखो, आपको इतना पता है, हमने पृथ्वी का जब क्रॉस सेक्शन लेते हैं, हमने तो सुना था भूपर्पटी, हमने सुना था मेंटल, हमने सुना था क्रोड, है ना। तो ये प्लेट कहां से आया? तो सुनो बेटा, ये लिथोस्फीयर बोलते हैं। स्थल मंडल एक शब्द होता है, स्थल मंडल एक शब्द का नाम है स्थल मंडल, जिसको आप इंग्लिश में बोलते हो लिथोस्फीयर। ये लिथोस्फीयर है। तो ये लिथोस्फीयर किससे मिलके बना है? पूरा क्रस्ट, पूरी भूपर्पटी, ये पूरा का पूरा भूपर्पटी है, और मेंटल का ऊपरी हिस्सा, तो मेंटल का ऊपरी हिस्सा लगभग एक जैसा ही नजर आता है। तो इस, इसको कंप्लीट क्रस्ट को और मेंटल के ऊपरी हिस्से को एक साथ मिला के हमने बोला स्थल मंडल, पूरा का पूरा स्थल मंडल। अब ये स्थल मंडल क्या है? बहुत सारे टुकड़ों में विभाजित है। सपोज करो ये पूरा स्थल मंडल है आपका, जो आपके क्रस्ट से और ऊपरी मेंटल से मिलके बना है, लेकिन ये कई हिस्सों में विभाजित है, कई हिस्सों में विभाजित है। विभाजित क्यों है वो भी बात करेंगे। तो ये सपोज करो x1 है, x2 है, x3 है, x4 है, x5 है, ये ऐसे विभाजित है। और भी बहुत सारे टुकड़े हैं इसके। इन्हीं को ही हमने बोला है प्लेट, ये ही है हमारी प्लेट। और टेक्टोनिक क्या है? टेक्टोनिक का मतलब इन प्लेट्स के बीच में मूवमेंट है, ये स्टैटिक नहीं है, स्थिर नहीं है, ये हिलती जुलती रहती है। ये बात समझ में आया? तो कहता है प्लेट क्या है? स्थल मंडल का टुकड़ा है, लिथोस्फीयर। लिथोस्फीयर ये पूरा हमारा लिथोस्फीयर था, मैंने आपको बताया। इसके बहुत सारे टुकड़े हैं, x1, x2, x3 ऐसे, जो अत्यंत दृढ़, कठोर और आकृति विहीन। आकृति विहीन मतलब आप ये नहीं कह सकते कि सर ये बताओ ये प्लेट का साइज कैसा है, ये प्लेट चतुर्भुज है, ये प्लेट त्रिभुज के रूप में है, ये आपका पंचभुज है या ये आपका षटभुज है, कैसे है ये? ये आकृति विहीन है, हमें इसकी शेप का नहीं पता। आकृति विहीन और प्रतिरोधी है, मतलब रेजिस्ट करती है ये किसी भी परिवर्तन का, जो कि ये जो प्लेट है दुर्बलता मंडल के पिघले हुए मैग्मा, देखो क्रस्ट के नीचे मैग मेंटल है और मेंटल में आपका मोल्टन रॉक्स है, पिघला हुआ है ना, पिघली हुई चट्टाने हैं, आपने उसको मैग्मा कहा। तो इसने बोला ये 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 आपका लिथोस्फीयर था, इस लिथोस्फीयर के जस्ट नीचे है एस्थेनोस्फीयर, जिसको आपने बोला दुर्बलता मंडल, दुर्बलता मंडल। और यहां से पृथ्वी के अंदर का मैग्मा बाहर आने की, निकलने की कोशिश करता है। तो ये क्या है आपकी, जो ये आपका लिथोस्फीयर है, ये लिथोस्फीयर किसके ऊपर उत्प्लावित है? दुर्बलता मंडल के ऊपर तैर रहा है, दुर्बलता मंडल के ऊपर, जिसको एस्थेनोस्फीयर बोला, उसी के ऊपर ये उत्प्लावित है। ये इतनी बात समझ में आई आपको या नहीं? जल्दी से बताओ मुझे, ये सब समझ में आया आपको? जल्दी बताइए, ये पॉइंट क्लियर हुआ? अभी बहुत कुछ सीखना है भाई, इस प्रश्न के उत्तर तक जाना काफी। अरावली पर्वतमाला आपका नवीन वलित पर्वत नहीं है, है ना? वलित पर्वत तो है, लेकिन दुनिया का प्राचीन वलित पर्वत है, ओल्डेस्ट फोल्डेड माउंटेन है। अरावली नवीन वलित पर्वत नहीं है। हिमालय, आल्प्स, रॉकी, एंडीज, ये आपके नवीन वलित पर्वत है। तो विवर्तनी, देखो प्लेट का मतलब मैंने बता दिया, अब आया टेक्टोनिक का मतलब क्या होता है, समझो इसको। टेक्टोनिक क्या होता है, इससे तात्पर्य है प्लेटों में मूवमेंट है। ये जो सारी प्लेट्स थी ये मूव कर रही थी, तो प्लेट स्थिर नहीं है बल्कि गतिक है और एक दूसरे से इंटरैक्ट करती है। मतलब अगर ये मूव करती है, ये वाली प्लेट किधर भी मूव करेगी तो एक दूसरे के साथ क्या होगा, अंतर संबंधित है ये, जिससे कि प्लेटों के सीमांत पर, सीमांत पर क्या होगा, भूगर्भिक घटनाएं होगी। ये बात समझने वाली है। देखो ये सब है प्लेटों के सीमांत, ये पूरी एक प्लेट थी, इसका ये मार्जिन है x3 और x4 का, ये भी एक मार्जिन है, ओके, ये भी एक मार्जिन है, ये एक और मार्जिन है, प्लेटों के सीमांत है, ये सीमांत है। कह रहे इन सीमांत के ऊपर क्या होता है, इन मार्जिन्स पर, किनारों पर भूगर्भिक घटनाएं होती है। यहीं पे आपको ऐसी एक्टिविटी होगी, ये प्लेट्स मूव करेगी, क्योंकि जब प्लेट गति करेगी आपस में, प्लेट टेक्टोनिक में, या तो दो प्लेट एक दूसरे के नजदीक आने की कोशिश करेगी, या दो प्लेट एक दूसरे से दूर जाने की कोशिश करेगी, या वो दो प्लेटें वहीं पे ही आपकी क्या करती करेगी, मूव करती रहेगी।
तो इससे क्या है, बहुत सारी भूगर्भिक घटनाएं उत्पन्न होती है, ज्वालामुखी आएगा, भूकंप आएगा और उनके आपस के मूवमेंट से आपके माउंटेन्स भी बनेंगे। तो इस संक्रमण क्षेत्र को जो प्लेटों के किनारे है वो क्या है, भूगर्भिक घटनाओं से युक्त होता है और इन्हें ही हम बोलते हैं प्लेट मार्जिन। इन्हीं किनारों को हमने बोला है प्लेट मार्जिन्स, प्लेटों के सीमांत। आई बात समझ में? तो फिर से देख लो, लिथोस्फीयर मतलब लिथोस्फीयर क्या है, देखो साफ लिखा है, क्रस्ट और ऊपरी मेंटल का हिस्से को हम एक साथ बोलते हैं लिथोस्फीयर, हिंदी में बोलेंगे स्थल मंडल। ओके, याद रखना भूपर्पटी जिसको आप क्रस्ट बोलते हो और स्थल मंडल दोनों अलग है। भूपर्पटी में केवल पृथ्वी की क्रस्ट आती है, स्थल मंडल में क्रस्ट और ऊपरी मेंटल दोनों आते हैं। डन। ये आपका एस्थेनोस्फीयर है, यहां से मैग्मा बाहर निकलने की कोशिश करेगा। आप देख सकते हैं ये आपकी क्रस्ट है, सबसे ऊपर क्रस्ट है, क्रस्ट के नीचे आपका ये मेंटल है और मेंटल के नीचे सबसे अंदर है ये आपका कोर। तो क्रस्ट और मेंटल, और नीचे जैसे जाओगे यहां पे आपका मैग्मा, मैग्मा है पिघली हुई अवस्था में, तो जरा भी अगर उसको स्पेस निकलेगा मिलेगा तो बाहर निकलने की कोशिश करेगा ये मैग्मा। समझाऊंगा अभी एक एक करके, देख सकते हो। फिर से देखो, लिथोस्फीयर क्रस्ट और अपर मेंटल है, ये एस्थेनोस्फीयर है, ओके, दुर्बलता मंडल। इसी दुर्बलता मंडल के पिघले हुए चट्टानों के ऊपर या मैग्मा के ऊपर आपका स्थल मंडल उत्प्लावित है। ओके ओके, जल्दी से बताइए मुझे। डन, बहुत अच्छा। इसका पीडीएफ मिलेगा, पीडीएफ मिलेगा टेलीग्राम चैनल पे, है ना। क्लास के शुरुआत में मैंने टेलीग्राम चैनल बताया, क्लास के अंत में फिर से बताऊंगा, तब तक तसल्ली से पढ़ो, है ना, पढ़ो। आ जाओ। अभी ये देखो, ये सारा पूरा आपका पूरा का पूरा पृथ्वी है, ग्लोब है ये आपका, ये सभी महाद्वीप और महासागर आपको नजर आ रहे हैं। तो ये आपको जो दिखाया गया है ना बेटा कि ये क्या है, ये आपकी एक प्लेट है, ये ये आपकी एक प्लेट है, ये फिर आपकी एक और प्लेट है, पृथ्वी के ऊपर ये एक और प्लेट है, है ना। ये ये फिर एक और प्लेट है, बहुत सारी प्लेट है, कुछ बड़ी प्लेट है जैसे साउथ अमेरिका प्लेट, ये ऊपर वाली थी नॉर्थ अमेरिका प्लेट, ये अफ्रीका प्लेट थी। कुछ छोटी छोटी प्लेट है, देखो यहां पे दक्षिण अमेरिका के नीचे स्कॉशिया प्लेट है, यहां पे देखो एक और एक और मध्यम आकार की प्लेट है जिसको नाजका प्लेट बोलते हैं। यहां पे एक छोटी सी प्लेट है, कोकोज प्लेट है। यहां पे कैरेबियन आपका सी है, यहां पे एक प्लेट है कैरेबियन प्लेट। बिल्कुल दक्षिण में आपका अंटार्कटिक आपका महाद्वीप है, वहां पे एक प्लेट है अंटार्कटिक प्लेट। फिर ये यूरेशियन प्लेट है, छोटी प्लेट एक यहां पे देखो अरेबियन प्लेट है। फिर भारत की एक प्लेट है इंडियन प्लेट, इधर ऑस्ट्रेलिया प्लेट, तो फिलीपाइन सी प्लेट, ये पैसिफिक प्लेट, इधर भी ये पैसिफिक प्लेट है क्योंकि घूम जाएगा ना, पृथ्वी गोल है। तो इसका मतलब एक बात आपको समझ में आ गया, जितने भी महाद्वीप और महासागर नजर आ रहे हैं आपको, ये स्थल मंडल के हिस्से है और ये स्थल मंडल बहुत सारी प्लेटों में टूटा हुआ है। ये देखो, ये सारी प्लेट आपको नजर आ रही है, इतने इसके हिस्से है। और ये प्लेट नीचे एस्थेनोस्फीयर का मैग्मा है, उसके ऊपर उत्प्लावित है। प्लेट अभी भी हर वक्त गतिशील होती है, प्लेट स्टैटिक नहीं होती। अगर आप पूछोगे सर इन प्लेट की गति क्या है, बहुत कम होती है, एक सेंटीमीटर प्रति वर्ष, है ना, दो सेंटीमीटर प्रति वर्ष, पांच सेंटीमीटर प्रति वर्ष, बस इतनी तेजी से ही चलती है भाई ये। अदरवाइज आपकी 120 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलती तो अभी तक तो झमाझम झमाझम सब कुछ खत्म हो चुका होता। ओके, जल्दी से बताइए, ये सब समझ में आया इतना आपको? ओके डन। देखो आप इसको एक सेकंड, ये आप देख सकते हो इन प्लेट्स का मूवमेंट दिखाया गया। ये साउथ अफ्रीकन प्लेट इधर जा रही है, ये नाजका प्लेट इधर आ रही है, नॉर्थ अमेरिकन प्लेट ऐसे है, इधर एक प्लेट ऐसे जा रही है। तो ये प्लेट्स मूव कर रही है, है ना। आ जाओ, तो जो प्लेट विवर्तनिकी का जो ये सिद्धांत है, समझ गए ना, प्लेट और प्लेटों में गति, प्लेट विवर्तनिकी का सिद्धांत, भूवैज्ञानिक घटनाएं, है ना, उन और वैश्विक वितरण की व्याख्या करता है। भूवैज्ञानिक घटनाएं कौन सी होगी, कहां पर वलित पर्वत है, कहां पर वलित पर्वत है, कहां पे भ्रंश घाटियां है, ओके, ये सब, कहां पे भूकंप आएगा, कहां पे ज्वालामुखी आएगा, उसकी ये व्याख्या करता है। और मुख्य रूप से जो प्लेट टेक्टोनिक है, पृथ्वी का स्थल मंडल, उसकी गति और उसके इंटरेक्शन को बताता है। ये देखो, अभी दो महत्वपूर्ण सिद्धांत आए थे, सी फ्लोर स्प्रेडिंग एक सिद्धांत था, sea floor spreading, sea floor spreading, और जो आपका प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी है, इन दोनों ने इस बात पर बल दिया कि जो पृथ्वी का धरातल है और भूगर्भ है, दोनों ही स्थिर ना होकर गतिमान है और प्लेट्स है वो मूव करती है। मूव का कारण मैं आपको बताता हूं, मूव कैसे करती है। अब ये समझो आप इसको, ये बात आपको समझ में आ गई विद्यार्थियों, देश के भावी अधिकारियों, है ना, विद्यार्थियों, देश के भावी अधिकारियों, समझो इसको। ये आपकी प्लेट है, ये आपका प्लेट है, है ना, प्लेट ये आपकी, ये प्लेट है, ये आपकी ऊपर वाला पूरी प्लेट है, ये स्थल मंडल है ये आपका, ओके, स्थल मंडल बहुत सारे हिस्सों में टूटा हुआ, उसके नीचे ये मेंटल है और सबसे अंदर है कोर। कोर के भी दो हिस्से, आउटर कोर, इनर कोर, उसमें अभी हम नहीं जा रहे। कह रहे हैं मेंटल के अंदर पिघला हुआ मैग्मा है, यहां पे तापमान ज्यादा है, ऊपर की ओर तापमान कम है, थर्मल ग्रेडियंट फोर्स काम करेगा। मैंने बताया था ना, ग्रेडियंट का मतलब क्या है, दूरी के हिसाब से, तो दूरी के हिसाब से ताप में होने वाला परिवर्तन, यहां पे जो तापमान है और यहां पे जो तापमान है उसमें अंतर है, यहां ज्यादा तापमान, यहां कम, तो क्या होगा, नीचे से ऊपर की ओर आपकी संवहनीय धाराएं चली। ओके, आप सुनो इसमें हुआ क्या है। आपको स्पष्ट नजर आ रहा है, आपकी स्क्रीन पे आपको साफ नजर आ रहा है, जल्दी से बताओ साफ नजर आ रहा है या नहीं आ रहा है? बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है, चले ओके। अभी सुनो बेटा, अभी यहां से ये संवहन, इनको बोलते हैं संवहनीय धाराएं, संवहनीय धाराएं है ये। ये ऊपर की ओर उठी बेटा, यहां से ऊपर उठी, ऊपर उठी, ऊपर उठी, ये तो आपका ऊपर आ गया लिथोस्फीयर, लिथोस्फीयर आ गया। ये ऊपर उठने की कोशिश करेगी। अगर ये चट्टान कमजोर होगी, अगर यहां से लिथोस्फीयर कमजोर होगा तो इसको भेद के ये बाहर निकल आएगा मैग्मा। ओके, अगर ये कमजोर नहीं है तो क्या करेगा, ये साइड में गया, साइड में गया, साइड में गया, या दो ही चीजें होगी ना, या तो कमजोर होगा तो ऊपर निकल जाएगा, या या ऐसे मूव करेगा, या तीसरा तरीका है ऊपर भी निकलेगा और साइड में भी मूव करेगा और कहीं ना कहीं आके वापस से नीचे की ओर चला जाएगा, फिर ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा। तो ये चक्र पूरा चलता रहता है। तो जब ये इधर मूव करा तो इसने इस प्लेट को इस ओर मूव कराया। सेम इसका इधर भी है, इधर भी चलेगा, इधर भी चलेगा, इधर भी चलेगा, ये नीचे मूव आया, वापस से आ गया, तो इस प्लेट को इसने इधर मूव कराया। यानी कि प्लेट को या तो दो प्लेट एक दूसरे से क्या जा रही है, अपोजिट जा रही है, एक इस ओर गई, एक इस ओर गई, लेकिन कहीं दूसरी जगह भी तो सेम काम हो रहा है। यहां से मैग्मा उठ रहा है, उठ रहा है, उठ रहा है, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, फिर नीचे आएगा, एक और दूसरे स्थान पे ऐसा, क्योंकि ये पूरा का पूरा आपकी अर्थ के अंदर सेम ही चल रहा है। तो यहां पे क्या होगा, यहां से प्लेट इस ओर मूव कर रही है, सेम पोजीशन इधर से भी होगा, है ना, इधर से भी ऊपर उठेगा, ऊपर उठेगा, ऊपर उठेगा, यहां नीचे आ जाएगा। तो प्लेट इधर मूव कर रही है। तो यहां पे तो दो प्लेट, एक इधर गई और एक इधर गई। इन वाले क्षेत्रों में यहां पे एक प्लेट ऐसे आ रही है, इधर से दूसरी प्लेट ऐसे, यानी कि दो प्लेट एक दूसरे के आमने सामने, दो प्लेट एक दूसरे के आमने सामने। तो जहां प्लेट ऐसे क्षेत्र बनेंगे पूरी पृथ्वी के ऊपर, अंदर से जो आपकी संवहनीय धाराएं चल रही है उनके चलते या तो प्लेट एक दूसरे से दूर जा रही है या एक दूसरे के नजदीक आ रही है। अभी समझो इसको, यहां से समझो, ये देखो बेटा, ये वाला देखो, ये वाला, या तो प्लेट क्या करेंगे, एक दूसरे से दूर जाएगी, या प्लेट एक दूसरे के नजदीक आएगी। वो पृथ्वी के अंदर की कहानी थी, वो बाहर कैसा होगा, वो बाहर ऐसा, कहीं पे एक दूसरे के नजदीक है, कहीं पे एक दूसरे से दूर है, फिर कहीं पे एक दूसरे के नजदीक है। लेकिन ये सब के सब अंदर पृथ्वी के ये फोर्स उसको मूव करा रहा है, अंदर स्थित एक बल है। जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, जल्दी से मुझे जवाब दीजिए। इज इट फाइन? आगे चलेंगे फिर। समझ गए, बहुत अच्छे से समझ गए ना? तो अभी प्लेट टेक्टोनिक शब्द से घबराने की जरूरत नहीं है। तो इसने कहा इस तरीके से आपके जो प्लेट्स है उसके, आपके जो प्लेट्स है उसके कुछ मार्जिन बनेंगे जो मूव कर रही है, अंदर से जो संवहनीय धाराएं मूव कर रही है, तीन तरह के मार्जिन बनने वाले हैं। रचनात्मक मार्जिन जिसको हम बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव, एक है विनाशात्मक मार्जिन जिसको हम बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव, और एक है कंजर्वेटिव जिसको हम बोलते हैं संरक्षी। तो तीन तरह के किनारे बनेंगे, या तो एक दूसरे के नजदीक, या एक दूसरे से दूर, या एक दूसरे के पैरेलल मूव। अरे कोई डांस नहीं हो रहा भाई, है ना, एला एला एला, है ना, कोई डांस के स्टेप, वैसे डांस का स्टेप भी हो सकता है ये, किसी को डांस ना आता हो प्लेट टेक्टोनिक्स से डांस सीख सकता है। ऐसे ऐसे करो, फिर ऐसे करो, और फिर ऐसे ऐसे करो। ओके, है ना, geography डांस भी सिखाना जान, जानती है। ओके ओके, बस जिसको आता है उसके लिए अच्छी बात है, जिसको नहीं आता लेकिन वो प्लेट्स टेक्टोनिक के जरिए डांस सीख सकते हो आप। ओके, अब एक एक करके, यार ये इमीडिएटली कभी हो जाता है ना, कभी कभी हो जाता है। तो क्या हुआ, अभी geography है तो क्या करें, अगर geography डांस सिखा रही है तो क्या करोगे आप? अभी कभी डांस क्लास में जाना वो आपको, है ना, डांस क्लास में जाना, वो आपको जब स्टेप सिखाते ना कुछ ऐसे ही सिखाते हैं। कोई नहीं, अभी बात करते हैं हम, हम UPSC की तैयारी कर रहे हैं, डांस क्लास में नहीं है। रचनात्मक किनारा आ गया। क्या होता है रचनात्मक किनारा? रचनात्मक मतलब कुछ निर्माण हुआ है, कुछ कंस्ट्रक्शन हुआ है। तो जब समान या असमान घनत्व वाली, मतलब जो दो प्लेट आएगी, अभी आपकी ये प्लेट्स क्या करेगी, प्लेट्स का मूवमेंट होगा। अब सारी की सारी प्लेट एक जैसी तो नहीं है, किसी का डेंसिटी ज्यादा है, किसी का डेंसिटी कम है।
किसी का स्पीड ज्यादा है, किसी का स्पीड कम है, तो जब वो इंटरेक्शन करेगी, एक दूसरे के नजदीक या दूर जाएगी, तो कह रहे हैं कि जब समान या असमान घनत्व तथा मोटाई वाली दो प्लेट एक दूसरे से विपरीत जा, जाती है, एक जाती है इधर और एक जाती है इधर, तो दोनों के मध्य भ्रंश पड़ जाता है। भ्रंश मतलब एक दरार, ये वो तल है जिसके सहारे आपकी चट्टानें विस्थापित हो रही है। दोनों के मध्य एक दरार पड़ जाएगा। दरार पड़ेगा तो नीचे से एस्थेनोस्फीयर का मैग्मा तो बाहर निकलने के लिए तैयार ही बैठा है, ये तो बाहर ही निकलना चाहता है, तो, तो भ्रंश पड़ जाता है, जिससे दुर्बलता मंडल से मैग्मा, एस्थेनोस्फीयर से मैग्मा बाहर आता है और ठोस होकर नई भूपर्पटी का निर्माण करता है। अंदर का मैग्मा बाहर आया, बाहर आके साइड बाय साइड जमता चला जाएगा, तो कुछ निर्माण हुआ है, इसीलिए हमने इसको बोला है कंस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन। इन्हीं को हमने रचनात्मक किनारा, ये लो रच किनारा कैसा है, ऐसा किनारा जिसके सहारे निर्माण हुआ है। ओके, तो ये आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार की जो प्लेट्स है, देखो इस किनारे को, ये किनारे जिसके सहारे प्लेट इधर जा रही है या इधर जा रही है, इस किनारे को तो हमने बोला रचनात्मक किनारा, रचनात्मक किनारा। ओके, और इस प्रकार की जो प्लेट्स है, ऐसी जो प्लेट्स है जो एक दूसरे से अलग जा रही है, उनको हम बोलते हैं अपसारी प्लेट। ये प्लेट है आपकी अपसारी, अपसारी प्लेट, ये प्लेट भी आपकी अपसारी प्लेट है, एक दूसरे से दूर जा रही है इसमें प्लेट्स, और इससे मध्य महासागरीय कटकों का निर्माण हुआ। यहां से बाहर मैग्मा आएगा, साइड बाय साइड जमा होता जाएगा। जब आपको मैंने ओशनोग्राफी पढ़ाया था तब मैंने आपको बताया था अटलांटिक ओशन के अंदर, पैसिफिक ओशन के अंदर, इंडियन ओशन के अंदर महासागरीय कटके है, रिजेस है, वो किस वजह से बनी? कंस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन था वहां पे। दो प्लेट एक दूसरे से डिफरेंट डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में जा रही थी। डन। मध्य अटलांटिक कटक है, बहुत सारे हैं, ठीक है।
डन, आगे चलते हैं। तो इसका देखो एग्जाम्पल क्या है, इसका सर्वोत्तम एग्जाम्पल है मध्य अटलांटिक कटक। मध्य अटलांटिक कटक आपको मैंने बताई थी, इधर दक्षिण अमेरिका था, ये दक्षिण अमेरिका है, इधर आपका उत्तरी अमेरिका था, ये उत्तरी अमेरिका है, इधर आपका ये अफ्रीका है, इधर ये यूरोप है, और इसके बीचों बीच था ये, ये आपका ये मध्य अटलांटिक कटक है पूरी की पूरी। इसकी एक प्लेट इस डायरेक्शन में जा रही है, एक प्लेट इस डायरेक्शन में जा रही है, तो पृथ्वी के अंदर का मैग्मा बाहर आया। सेकंड है आपका विनाशात्मक किनारा। विनाशात्मक किनारा एक दूसरे की ओर आ रही है, एक दूसरे की ओर आएगी तो दो प्लेटें टकराएगी, टकराने के बाद जो आपकी भारी प्लेट होगी वो हल्की प्लेट के नीचे जाएगी, सबडक्ट होगी, क्षेपित होगी। तो देखो तापीय संवहन तरंगे, संवहन तरंगे यानी कि अंदर वाली जो तरंगे मैंने आपको दिखाई थी, उनके अधोमुखी स्तंभ के ऊपर अवस्थित होती है। इनमें से दो प्लेट एक दूसरे की ओर गतिशील होती है और ऐसी प्लेटें अभिसारी प्लेट कहलाती है क्योंकि वो कन्वर्ज कर रही है, एक दूसरे से आके कोलाइड करती है। थर्ड प्लेट है संरक्षी प्लेट किनारा। तीसरा जो किनारा है इसमें दो प्लेट एक दूसरे के पैरेलल घूमती है, एक ऐसे एक ऐसे, ना तो एक दूसरे के नजदीक आ रही ना एक दूसरे से, ना तो नजदीक आ रही ना दूर जा रही, एक दूसरे के पैरेलल ही मूव कर रही है। ये देखो, ये इधर ये इधर पैरेलल मूव है, इसको आप बोलते हो संरक्षी, संरक्षक किनारे है। और यहां पे आपके कुछ फॉल्ट्स बनते हैं, कुछ दरारी क्षेत्र है जिनको आपने ट्रांसफॉर्म फॉल्ट का नाम दिया, जैसे कैलिफोर्निया के निकट है निर्मित सान एंड्रियास फॉल्ट। चले अब ये जो प्लेट का एक्चुअल में क्वेश्चन है हमारा फोल्डेड माउंटेन, एक्चुअल में क्वेश्चन है हमारा फोल्डेड माउंटेन, फोल्डेड माउंटेन। अब वो फोल्डेड माउंटेन कब बनेगा? जब दो प्लेट एक दूसरे के नजदीक आएगी, एक दूसरे की ओर आएगी और एक दूसरे से कोलाइड करेगी, एक प्लेट दूसरी प्लेट के नीचे क्षेपित होगी। तो प्लेट कितनी तरह की हो सकती है? हो सकता है एक महाद्वीपीय प्लेट हो, एक महासागरीय, एक हो सकता है महाद्वीपीय हो, दूसरी भी महाद्वीपीय हो, एक हो सकता है आपकी महासागरीय और सिचुएशन है महासागरीय। भाई तीन ही तो कंडीशन बनेगी। अगर दो तरह की प्लेट है और उन दो तरह की प्लेटों को आपस में टकराना है तो या तो दोनों की दोनों महाद्वीपीय कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट टकराएगी, या एक महाद्वीपीय एक महासागरीय, एक कॉन्टिनेंटल होगी एक ओशियनिक होगी, या तीसरा तरीका होगा महासागरीय महासागरीय, एक भी ओशियनिक और दूसरी वाली भी ओशियनिक। Is it fine? जल्दी से बताओ, continental oceanic, continental continental, oceanic oceanic. Done, बहुत अच्छा, बहुत ही उम्दा। अभी हम अपने प्रश्न के उत्तर के नजदीक पहुंचना शुरू कर रहे हैं। जो हमारा क्वेश्चन था उसके आंसर के नजदीक जा रहे हैं हम। अभी देखो फोल्डेड माउंटेन बनाने हैं हमें, तो पहले एक महाद्वीपीय है यानी कि कॉन्टिनेंटल और दूसरी है महासागरीय ओशियनिक प्लेट। तो महासागरीय प्लेट भारी होती है, उसका डेंसिटी ज्यादा होती है, महाद्वीपीय प्लेट के नीचे क्षेपित हो जाती है, क्षेपित हो जाती है या अधिगमित होती है। याद रखना शब्द लिखना है क्षेपन, इंग्लिश में इसको बोलते हैं सबडक्शन, सबडक्शन। हिंदी में लिखोगे तो बेटा क्षेपित ही लिखना है, कभी लिखो कि धस गई है ना, धस गई मत लिखना कि एक प्लेट दूसरे प्लेट के नीचे धस गई, ये नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं। क्षेपित शब्द ही यूज करना है हमें। तो ये देखो आपकी एक ओशियनिक क्रस्ट थी जिसके ऊपर ओशन, दूसरी आपकी कॉन्टिनेंटल क्रस्ट थी। ओशन वाली भारी थी और ज्यादा घनत्व की थी तो ये नीचे चली गई। ओके, अब यहां पे तो बहुत सारे सेडिमेंट थे, है ना, बहुत सारे अवसाद थे, बहुत सारे अवसाद है ना यहाँ पे। तो जब ये प्लेट नीचे जा रही है तो इस अवसाद पे दबाव बना रही है, तो यहां पे आपके फोल्डेड माउंटेन बन रहे हैं। अभी दिखाता हूं। तो इससे क्या होगा, गर्त का निर्माण होगा। ये आपको देखो यहां पे जो आपको दिख रहा है ट्रेंच लिखा हुआ है, यहां पे गर्त बना। जब एक प्लेट, खुद देखो आप यहां पे देखो बेटा, ये देखो ये एक प्लेट है, ये एक दूसरी प्लेट नीचे जा रही है, तो ये बीच का जो क्षेत्र है ये एक गर्त बना। इधर से जो नदियां आएगी अपना अवसाद लाके इधर डिपॉजिट कर रही है, कुछ महासागरीय तली का भी डिपॉजिट है। तो यहां पे जो बीच में, यानी कि इस हिस्से और इस हिस्से के बीच में देखो, ये बीच का जो क्षेत्र है, समझ पा रहे हो ना आप, ये बिल्कुल ऐसे है। सुनो, एक प्लेट है ये आपकी, एक प्लेट है ये, दूसरी प्लेट आके इसके नीचे छेपित हुई है, ये ये छेपित हुई है। ओके, ये आप ऐसे देख लीजिए। तो यहां पे जो आपका एक गर्त का निर्माण हुआ, यहां पे बहुत सारे अवसाद है बेटा, अवसाद है, बहुत सारे अवसाद है। ये प्लेट इधर मूव कर रही है, ये इसके इधर मूव कर रही है। तो क्या होगा, इन अवसादों पे प्रेशर पड़ेगा, कंप्रेशनल फोर्स काम करेगा, संपीड़नात्मक बल काम करेगा, तो ये ऐसे फोल्ड हो जाएगा, ऐसे फोल्ड हो जाएगा, इससे आपका बनेगा फोल्डेड माउंटेन। आई बात समझ में? इसका मैं आपको एक डेमोन्स्ट्रेशन देता हूं, एक सेकंड रुकिए, एक डेमोन्स्ट्रेशन दूंगा मैं आप लोगों को, एक डेमोन्स्ट्रेशन देता हूं आप लोगों को। ये देखो, ये मान के चलो अभी आपकी कोई प्लेट है, है ना, एक प्लेट इधर से आ रही है, दूसरी इधर से आ रही है, तो ये पूरा सेडिमेंट है। तो ये ये देखो, इस पे दोनों साइड से अगर फोर्स पड़ता है तो फोल्ड हो गया, ये दोनों साइड से फोर्स पड़ा इस सेडिमेंट पे तो फोल्ड हो गया। सेम यहां पे हो रहा है, इस सेडिमेंट पे दोनों साइड से फोर्स पड़ेगा, कंप्रेशनल फोर्स आएगा, तो यहां पे आपका फोल्डेड माउंटेन, ये फोल्ड हो जाएगा, ये फोल्ड हो जाएगा। आया समझ में आपको? ये समझ में आया आपको? ठीक है, समझ में आ रहा है, डन। बच्चे कह रहे सर आज क्लियर हुआ है फोल्ड माउंटेन होता क्या है। कोई बात नहीं, क्लियर होना जरूरी था। तो अभी हो क्या रहा है देखो, इधर इधर देखो, अभी अभी ये देखो, ये इधर से ओशियनिक क्रस्ट है, इसका मूवमेंट इधर है, लिथोस्फीयर इधर, एक लिथोस्फीयर इधर मूव कर रहा है, बीच में जितना भी सेडिमेंट था ये ये फोल्ड हो जाएगा और यहां पे किनारों पे फोल्डेड माउंटेन हो जाएगा। तो इससे गर्त का निर्माण होता है जिसमें अवसादों का निरंतर जमाव होगा, वलन से मोड़दार पर्वतों का निर्माण होगा, जैसे रॉकीज, जैसे एंडीज पर्वतमाला। और एक चीज और बोली है देखो इसने, ये कहता है एंडीज के आंतरिक भागों में कोटोपैक्सी और चिम्बराजो जैसे ज्वालामुखी पर्वत भी पाए जाना इसी का परिणाम। कह रहे बिल्कुल तो फोल्डेड माउंटेन मिलेगा, कैसे? और उसके जस्ट पीछे मिलेगा आपको, सुनो इसने बोला कि ये आपका दक्षिणी अमेरिका है, ये दक्षिणी अमेरिका, ये आपका उत्तरी अमेरिका है। इसने बोला कि यहां पे आपका फॉल्डेड माउंटेन बना जिसका नाम है रॉकीज, ये रॉकी माउंटेन बने। यहां पे आपके बने एंडीज माउंटेन, ये आपके एंडीज माउंटेन बने, ये एंडीज बने। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि एक प्लेट इधर इधर मूव कर रही थी और एक प्लेट आपकी यहां पे मूव कर रही थी, एक प्लेट इधर मूव कर रही थी, एक प्लेट इधर मूव कर रही थी। तो बीच में यहां पे जो ट्रेंच बना था और वहां पे इधर से महाद्वीप के अवसाद थे, उन अवसादों पर फोर्स पड़ा तो ये आपका फोल्डेड माउंटेन बन गया। ये बात तो समझ में आ गई। अभी ये दूसरी बात कह रहा है कि यहीं पर यहीं पर एक दूसरी घटना भी हो रही है। ये कहता है कि एंडीज के जस्ट यहां पे पीछे आपको कुछ ज्वालामुखी पर्वत भी मिलेंगे, यहां के जस्ट पीछे कुछ ज्वालामुखी पर्वत भी मिलेंगे। इन्हीं पर्वतमाला के जस्ट पीछे या आंतरिक भागों में ज्वालामुखी पर्वत मिलेंगे। उसका कारण मैं बताता हूं। ये देखो, जब ये वाली प्लेट इस प्लेट के नीचे जा रही थी, पृथ्वी के अंदर तापमान बढ़ता जा रहा है, तो इस प्लेट का कुछ हिस्सा मोल्ट हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा। मेल्ट होके ये मैग्मा बाहर निकलने की कोशिश करेगा। अगर ये चट्टान कमजोर है, ये वाली क्रस्ट कमजोर है, तो तोड़ के बाहर आ जाएगा और यहां पे ज्वालामुखी मिलेगा। तो क्या है, इधर किनारे पे तो है फोल्डेड माउंटेन, इन किनारों के जस्ट पीछे आपको या इनके जस्ट आंतरिक भागों में आपको ज्वालामुखी पर्वत देखने को मिलेंगे। यह बात समझ में आई या नहीं, जल्दी से बताओ मुझे, जल्दी से बताइए। इट्स फाइन, ठीक है, आ गई है। अब एक चीज और देखो, आ जाओ। तो इसका मतलब क्या था, इधर तो फोल्डेड माउंटेन बन गया, ये प्लेट अंदर आई, थोड़ा सा इसका आंशिक, याद रखना ये कंप्लीट प्लेट नहीं पिघलेगी बेटा, इसका कुछ हिस्सा, ऊपरी हिस्सा ये पिघलता है, पिघलता है, और ये वाली क्रस्ट अगर कमजोर होगी, देखो यहां दो सिचुएशन होते हैं, जब ये पिघल के ऊपर आ रहा है या तो इसके अंदर ही जम जाएगा, यहां कहीं अंदर जम जाएगा ये पूरा मैग्मा, ये अंदर जम जाएगा। तो आप पढ़ते हो आंतरिक ज्वालामुखी आकृति, यानी कि जो भूपर्पटी के अंदर है आंतरिक, या अगर क्या होगा ये पूरी प्लेट कमजोर होगी तो ये ऊपर निकलता निकलता इसको तोड़कर यहां से बाहर निकल जाएगा और ज्वालामुखी आपको देखने को मिलेगा।
तो इसने कहा एंडीज पर्वतमाला में आपको फोल्डेड माउंटेन के जस्ट पीछे आपको ज्वालामुखी माउंटेन भी मिल रहे हैं। इसका कहने का मतलब ये है, सुनो कहने का मतलब क्या है, इसका कहने का मतलब ये है कि ये अगर आपका समझने की कोशिश करना स्टूडेंट है ना, ये दक्षिण अमेरिका है, दक्षिण अमेरिका है, ये दक्षिण अमेरिका है, ये दक्षिण अमेरिका है, ओके, साउथ अमेरिका। इधर आपका पैसिफिक है, प्रशांत महासागरीय प्लेट है, प्रशांत महासागर की प्लेट है। दो प्लेटें एक दूसरे के नजदीक आ रही है, दो प्लेट एक दूसरे के नजदीक आ रही है। अभी यहां हो क्या रहा है, यहां दो तरह की घटनाएं हो गई। पहली घटना क्या हुई है, पहली घटना हुई है कि यहां ये ट्रेंच बनी थी, इस ट्रेंच के सहारे आपका यहां पे फोल्डेड माउंटेन बनने शुरू हो गए। फोल्डेड माउंटेन बने आपके यहां पे, फोल्डेड माउंटेन बने जिसका नाम है एंडीज। ये है आपका एंडीज, एंडीज पर्वतमाला, एंडीज पर्वतमाला। लेकिन ये क्या कह रहा था, जब प्लेट नीचे क्षेपित हुई तो इस एंडीज पर्वतमाला के ही आंतरिक भागों में, पिछले क्षेत्रों में कुछ स्थानों पर आपको ज्वालामुखी भी देखने को मिलेंगे। ये आपको कुछ यहां पे ज्वालामुखी देखने को मिलेंगे। तभी वो बोल रहा है कि आपको कोटोपैक्सी और चिम्बराजो देखने को मिलते हैं। जल्दी से बताओ, ये समझ में आया आप लोगों को या नहीं? <clears throat> ओके, क्रिस्टल क्लियर हो गया, डन। तो यही यहां पे बोला गया था, यहां पे यही बोला जा रहा था, रॉकी एंडीज बने और एंडीज के आंतरिक भागों में आपको कोटोपैक्सी और चिम्बराजो जैसे ज्वालामुखी पर्वतों का पाया जाना इसका परिणाम है। चले, दूसरी तरह की प्लेट थी महाद्वीपीय महाद्वीपीय प्लेट। महाद्वीपीय महाद्वीपीय प्लेट का बेस्ट एग्जांपल है इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट।
मोड़दार पर्वतों का निर्माण होता है। इधर भी यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट आपस में टकराई और हिमालय पर्वत का निर्माण हो गया। ये भी कॉन्टिनेंटल क्रस्ट थी, ये भी कॉन्टिनेंटल क्रस्ट थी, आप आपस में टकराई, एक नीचे गई। यहां पे फिर आपको फोल्डेड माउंटेन देखने को मिल रहे हैं। यहां पे आपको ये पूरा का पूरा हिमालय बन गया, माउंटेन रेंज बनी है आपकी। ये देखो इंडियन प्लेट थी आपकी आज से सात करोड़ साल पहले, फिर ऐसे पचास करोड़ साल, पांच करोड़ साल पहले ऐसे आई इंडियन प्लेट और ये यूरेशियन प्लेट थी। दोनों प्लेट आपस में टकराई, दोनों टकराई तो सेडिमेंट में वलन पड़ा, फोल्ड पड़े, तो आपका फोल्डेड माउंटेन बना। यहां पे फोल्डेड माउंटेन, फोल्ड माउंटेन बने आपके यहाँ पे, वलित पर्वत। ये देखिए सीधा इंडियन प्लेट थी, ये यूरेशियन प्लेट थी, यहां आपका हिमालय बन गया, हिमालय बना है ये आपका यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट के टकराने से। समझ में आया? तो देखो जब हिमालय बना तो दोनों प्लेट आपकी कॉन्टिनेंटल थी, लेकिन जब रॉकी और एंडीज बना, एक प्लेट थी कॉन्टिनेंटल और एक प्लेट थी आपकी ओशियनिक। तीसरा तरह का बनेगा, दोनों प्लेटें महासागरीय होगी, महासागर के अंदर ही दोनों प्लेट है। बड़ी और भारी प्लेट नीचे आपकी धसाव होता है या उसका लिखेंगे छेपन होता है, छेपन होता है। परिणामतः महासागरीय गर्त और ज्वालामुखी द्वीपों की एक श्रृंखला बन जाती है। दोनों प्लेट ओशियनिक थी, समुद्र की ही प्लेट है दोनों, तो एक प्लेट दूसरी प्लेट के नीचे गई, तो नीची प्लेट, एक प्लेट दूसरे के नीचे गई। देखो ये भी ओशियनिक है, ये वाली भी हमारी ओशियनिक है। प्लेट नीचे गई, मैग्मा बाहर निकला, तो ये आपके बहुत सारे यहाँ पे ज्वालामुखी द्वीप देखने को मिलते हैं। बहुत सारे ज्वालामुखी द्वीप मिलेंगे आपको यहाँ पे, बहुत सारे महा महासागर के अंदर बहुत सारे आपको द्वीप देखने को मिलेंगे। तो महासागर के अंदर जो आपके आपके जो ज्वालामुखी द्वीप मिलते हैं उसका कारण है ये वाली प्लेट भी ओशियनिक है और ये वाली प्लेट भी ओशियनिक है, और यहां से मैग्मा पिघल के बाहर आएगा तो समुद्र के अंदर बहुत सारे आपको द्वीप देखने को मिलेंगे। ये सब आपको द्वीप देखने को मिल रहे हैं। ओके डन। तो यही इसने बताया है कि यहां पे प्रशांत और जापान सागर प्लेट और फिलीपींस प्लेट के अभिसरण की क्रिया के द्वारा इसको बेहतर, एक जापान, एक तो प्रशांत की प्लेट है, दूसरी जापान सागर की प्लेट है, आपस में टकरा रही है। फिलीपींस प्लेट का नाम लिया है, मैं आपको दिखा देता हूं फिलीपींस प्लेट कहां है हमारी फिलीपींस प्लेट। ये देखो यहां पे आ जाओ, ये देखो, एक तो प्रशांत महासागर की प्लेट है, एक फिलीपींस प्लेट है, आपस में टकराएगी तो यहां पे आपको देखो बहुत सारे द्वीप देखने को मिलेंगे इन क्षेत्रों में, बहुत सारे समुद्र के अंदर ये द्वीप देखने को मिल रहे हैं ना बेटा, ये सब के सब कैसे है, दो महासागरीय प्लेट एक दूसरे से कोलाइड कर रही है। ओके, अब प्रश्न आया, क्योंकि UPSC ने हमसे पूछा है प्रश्न में कि क्या कारण है दुनिया के ज्यादातर वलित पर्वत महाद्वीपों के सीमांतों पर मिलते हैं, तो वो कारण हमने देखा कि वो प्लेट मार्जिन्स है हमारे। तो पिछले साल तो उसने फॉल्डेड माउंटेन पूछा है, लेकिन यहां पे माउंटेन के लिए आ, थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग ले लेते हैं। ये सेकंड रिलीफ फीचर होते हैं। देखो तीन तीन श्रेणी के रिलीफ फीचर होते हैं, तीन श्रेणी के उच्चावच होते हैं। आप एनसीईआरटी में भी पढ़ोगे, first relief feature, first category relief feature, second category relief feature और थर्ड कैटेगरी के उच्चावचीय संरचना। प्रथम श्रेणी के उच्चावचीय संरचना, द्वितीय श्रेणी की उच्चावचीय संरचना और ये तृतीय श्रेणी की उच्चावचीय संरचना। ओके, तो प्रथम श्रेणी की उच्चावचीय संरचना में आते हैं आपके महाद्वीप और महासागर। इनको प्रथम श्रेणी के महासागर और महाद्वीप। आपके जो पर्वत आते हैं, पर्वत और पठार जो आपके आते हैं वो द्वितीय श्रेणी के उच्चावचीय संरचना होते हैं और तृतीय श्रेणी के उच्चावचीय संरचना में बाकी सारी संरचनाएं आती है। तो ये कहता है कि पर्वत निर्माण, ये पर्वत पृथ्वी के ऊपर द्वितीय श्रेणी के उच्चावच होते हैं। पर्वत क्या होते हैं, आसपास के क्षेत्र से काफी ऊंचाई के कारण निकटवर्ती क्षेत्र से अलग दिखाई देते हैं। हम पर्वत निर्माण के लिए ओरोजेनेसिस शब्द का इस्तेमाल करते हैं। और पर्वतों का अगर कैटेगरी देखें, ऊंचाई के आधार पे पर्वत, अवस्थिति के आधार पे पर्वत, निर्माण प्रक्रिया के आधार पे पर्वत और समय काल की अवधि के आधार पर पर्वतों का ये क्लासिफिकेशन है। UPSC ने हमसे पूछा है विवर्तनिकी पर्वत, ओके, और उसने आपसे लोकेशन पूछा है कि ये तटीय क्षेत्रों में क्यों मिलते हैं, महा महाद्वीपों के तटीय क्षेत्रों में, यानी कि वो लोकेशन का और उसके पीछे के मैकेनिज्म का कारण पूछ रहा है। तो लोकेशन बेस्ड माउंटेन होते हैं कोस्टल इनर माउंटेन और आपके सी के अंदर माउंटेन होते हैं। जब वो प्रोसेस होगी तो हमारा विवर्तनिकी, अवरोधी, गुंबदाकार, संग्रहित और अवशिष्ट, ये हमारा प्रीलिम्स का मैटर है, वहां पे हम पढ़ेंगे। लेकिन बस हमें इतना ही समझना था कि निर्माण प्रक्रिया और अवस्थिति के बेस्ड ये क्वेश्चन था। तो ये कहता है वलित पर्वत, है ना, वलित पर्वत बने कैसे? आपके जो क्रस्ट थी उसके वलन से, उस क्रस्ट के अंदर बैंड पड़ा है, तो तब बनते हैं जब दो प्लेट एक दूसरे की ओर संचलन करती है और भू पर पृथ्वी की भूपर्पटी मुड़ जाती है। एशिया में हिमालय, दक्षिणी अमेरिका में एंडीज और यूरोप में आपका आल्प्स, इस तरह के पर्वतों के एग्जाम्पल है फोल्डेड माउंटेन के। ओके, ये देखिए, तो आपकी प्लेट होती है, या तो एक प्लेट कॉन्टिनेंटल हो सकती है, दूसरी भी कॉन्टिनेंटल, एक कॉन्टिनेंटल एक ओशियनिक, तो ये इस तरीके से बेंड पड़ जाता है, तो आपके फोल्डेड माउंटेन आपको देखने को मिलते हैं, हिमालय, आल्प्स और तीसरा आपका रॉकी एंडीज, ये सब इसी तरह के माउंटेन के एग्जाम्पल है। चलो, तो अब इसने पूछा है कि वलित पर्वत महाद्वीपों के सीमांत पर क्यों बने? प्रश्न यही था ना कि महाद्वीपों के सीमांत पर क्यों बने। हमने देखा था वलित पर्वत महाद्वीपों के किनारों पर क्यों बने, नदियों के द्वारा बहुत सारे अवसाद लाके वो डिपॉजिट कर दिए गए, नदियां अपने साथ साथ लाके उस गर्तों में डिपॉजिट्स को डालने लगी और जैसे ही संपीड़नात्मक बल पड़ा तो वो बैंड होना शुरू हो गए थे। यही तो पड़ा था। तो यह महासागरीय और महाद्वीपीय प्लेटों के अभिसरण से हो सकता है, जैसे कि एंडीज में हुआ, या ये महाद्वीपीय महाद्वीपीय प्लेटों के अभिसरण से भी हो सकता है, जैसे कि आल्प्स में और हिमालय में हुआ है। तो इसने बताया है कि मार्जिन्स पे, किनारों पे किस वजह से हो सकते हैं, या तो एक प्लेट महासागरीय एक महाद्वीपीय हो जैसे रॉकी एंडीज, या दोनों प्लेट आपकी महाद्वीपीय हो, या जैसे कि आपका आल्प्स और आपका हिमालय। तो ये देख सकते हैं, यहां पे बने हमारे रॉकीज, यहां पे बना हमारा एंडीज, एक प्लेट थी आपकी महाद्वीपीय और एक प्लेट थी महासागरीय। यहां पे आपके बने हैं आल्प्स, यहां पे आपका बना है हिमालय। तो यहां पे दोनों प्लेट, इस वाले में और इस वाले में दोनों प्लेट है महाद्वीपीय, और यहां पे दोनों, एक प्लेट है महाद्वीपीय और एक प्लेट है महासागरीय।
समझ में आया? चलो तो आप ये डायग्राम हम देख सकते हैं। तो ये सभी विवर्तनिकी जो प्रक्रियाएं हुई थी, टेक्टोनिक एक्टिविटी हुई थी, इससे आपकी बहुत सारी वैलीज भी बनती है, पर्वतीय क्षेत्रों में घाटी भी देखने को मिलेगी। ये घाटी है आपकी, है ना, घाटी। हिमालय का निर्माण कैसे हुआ? इंडो ऑस्ट्रेलियाई जो महाद्वीपीय प्लेट है और यूरेशियन महाद्वीपीय प्लेट आपस में टकराई तब बना। इस तरह से बने पर्वत सामान्य तौर पर याद रखना, जो फोल्डेड माउंटेन होते हैं उनकी विशेषता क्या होती है? उनकी चौड़ाई कम होती है लेकिन लंबाई बहुत ज्यादा होती है। तो चौड़ाई की बजाय लंबाई में ज्यादा होते हैं आपके फोल्डेड माउंटेन, क्योंकि मार्जिन्स पे बन रहे हैं, वो किनारों पे बन रहे हैं, तो किनारे लंबे ज्यादा है और उसके बीच का जो ट्रेंच है, जो जो खाइया है वो कम चौड़ी है, उसमें अवसाद आए, दोनों साइड से प्रेशर हुआ, माउंटेन बन गया। डन। जल्दी से बताइए, इट्स फाइन? अरे सही है ना सब? ओके, सबको समझ में आ रहा है। अब सेकंड हमारा क्वेश्चन था, देखो बात वही थी। अब मैं आपको देखो, मैंने आपको पूरा प्लेट टेक्टोनिक का कंसेप्ट समझाया, अब उसी कंसेप्ट को आंसर राइटिंग में कैसे यूज करना था। इधर मैंने आपको बताया था कि जब वो हमसे पूछ रहा है कि वलित पर्वत महाद्वीपों के सीमांत पर क्या थे, तो हमने ये चार पांच पॉइंट लिखे, एक दो तीन चार पॉइंट लिख के हम आगे चल पड़े, ये पांच पॉइंट लिखे। अब वो जब हमसे पूछ रहा है कि वलित पर्वत और भूकंप के बीच का क्या रिलेशनशिप है, सेकंड पार्ट तो यही है ना, पहला पार्ट तो महाद्वीपों के किनारों पे क्यों बने, पहला पार्ट, दूसरा पार्ट महाद्वीप और भूकंप, ओ पर्वत और भूकंप, तीसरा पार्ट था पर्वत और ज्वालामुखी। अभी हम सेकंड पार्ट को डिस्कस कर रहे हैं कि आपके पर्वत और भूकंपों का क्या लेना देना है। चले तो कहता है वलित पर्वत और भूकंपों के बीच का रिलेशनशिप। तो महाद्वीपीय महाद्वीपीय प्लेटों का अभिसरण, देखो या तो दो महाद्वीपीय प्लेट टकराएगी या एक महाद्वीपीय एक महासागरीय प्लेट टकराएगी। ओके, तो महाद्वीपीय महाद्वीपीय प्लेट या महाद्वीपीय महासागरीय प्लेट, कॉन्टिनेंटल ओशियनिक प्लेट, इनके अभिसरण दोनों में ही वलित पर्वतों का निर्माण होता है और बार बार भूकंप आता है। क्यों आता है भूकंप? कारण क्या है भूकंप आने का? जो प्लेट नीचे क्षेपित हुई है, एक प्लेट ये थी, एक प्लेट ये है, दो प्लेट आपस में टकरा रही है, प्लेटों में कंपन होगा भाई।
प्लेटों में हलचल होगी, हिलेगी वो, तो क्षेपित प्लेट और ऊपर वाली प्लेट के बीच घर्षण होगा। अभी ये कोई ऐसा तो है नहीं कि बिल्कुल क्या कर रहे हैं, ये बिल्कुल मक्खन मलाई उस प्लेट पे तैर रहे हैं ये। अब ये दो प्लेट है भाई, आपस में टकराएगी, एक दूसरे के साथ घर्षण तो करेगी। अरे घर्षण करेगी या नहीं? तो उस घर्षण से क्या होगा, अचानक आपका हो गया बीच में अचानक घर्षण होने से, घर्षण के अचानक, घर्षण के होने से अचानक ऊर्जा निकलती है, एनर्जी आपकी रिलीज होगी, जिससे भूकंप आएगा। दूसरा, महाद्वीपीय और महाद्वीपीय प्लेट क्या होगा, अभिसरण से जो सघन प्लेट है, ज्यादा भारी प्लेट है, कम प्लेट के नीचे जाएगी, जिससे मार्जिन के ऊपर एक भ्रंश बन जाता है। दो प्लेट एक दूसरे के नीचे जा रही है, तो यहां पे एक फॉल्ट लाइन बनी, तो उस फॉल्ट लाइन पे भी क्या आएगा, एक फॉल्ट लाइन बनती है जिसपे भूकंप आने की संभावना बढ़ जाती है। इसको यहां पे समझो, ये यहां पे देखो कॉन्टिनेंटल, कॉन्टिनेंटल ये आपका हिमालय बन रहा है ना, हिमालय बन चुका है ये। एक प्लेट है आपकी, ये कॉन्टिनेंटल प्लेट है आपकी, ऐसे जा रही है, एक प्लेट ऐसे है, ये वाली प्लेट इस वाली प्लेट के नीचे क्षेपित हुई, तो इसने बोला जो ये आपका क्षेत्र है यहां पे एक फॉल्ट लाइन है, तो जैसे ही ये वाली प्लेट इस वाली प्लेट के नीचे जाएगा, दो काम होगा, एक तो घर्षण होगा, घर्षण से भी क्या होगा, एनर्जी रिलीज होगी, कंपन होगा। दूसरा, यहां पे एक फॉल्ट लाइन बनी है, इस फॉल्ट जोन के सहारे भी आपका क्या है, ये कमजोर क्षेत्र बनता है। इस कमजोर क्षेत्र में फिर अगर कोई भी एक्टिविटी होती है तो यहां भूकंप आने की संभावनाएं फिर से बढ़ जाती है। डन, जल्दी से बताओ। ओके डन। और क्या हो रहा है, तो प्लेटों के टकराने से, अब क्या बोलता है, प्लेटों के टकराने से इस भ्रंश क्षेत्र के साथ यहां पे विनाशकारी भूकंप या कम गहरे भूकंप आते हैं, ऊर्जा अचानक से रिलीज होती है और कंपन पैदा होता है। और महाद्वीपीय और महासागरीय, यानी कि एक कॉन्टिनेंटल है, दूसरी ओशियानिक है, इन प्लेट महासागरीय प्लेट क्षेत्रों में क्षेपित महासागरीय प्लेट के आसपास सघन माध्यम पर अत्यंत दबाव डालती है। दूसरी बात यह कह रही है कि देखो ये प्लेट थी और ये प्लेट थी, एक तो पहला कारण हो गया घर्षण, दूसरा यहां पे एक कमजोर फॉल्ट जोन बना था वो, तीसरा अभी यहां पे एक सेडिमेंट भी तो है। अरे इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में ये एक प्लेट है और ये प्लेट है, इन दोनों के बीच में यहां बहुत सारा अवसाद भी तो है, ये बहुत सारा अवसाद है, इस अवसाद पे भी तो जब ये प्लेट प्रेशर लगाएगी तो ये ये जो सेडिमेंट है इसमें भी कंपन पैदा होगा। ये लो, तो माध्यम से अत्यंत दबाव डालती है जो ज्यादातर उथले केंद्रित भूकंप पैदा होते हैं, और ज्यादा अगर गहराई पे जाती है तो ज्यादा गहराई पे आपके गहरे क्षेपण, अगर ज्यादा नीचे भी तो जा रही है ना प्लेट, यहां पे भी एक्टिविटी हो रही है, यहां पे जहां पे सेडिमेंट है, ये सेडिमेंट है, इसमें सेडिमेंट में भी प्रेशर पड़ रहा है, घर्षण भी हो रहा है, एक फॉल्ट जोन भी बना। इतने सारे कारण थे कि वहां पे भूकंप आने की संभावनाएं या ये भूकंपीय क्षेत्र है। डन। जल्दी से बताइए जो आपसे प्रश्न पूछ रहा था कि वहां पे भूकंप क्यों आ रहे हैं। ओके डन, क्लियर हुआ। अब नेक्स्ट है वलित पर्वतों का और ज्वालामुखी का क्या लेना देना है आपस में। वलित पर्वतों के पीछे ज्वालामुखी क्या, एक तो मैंने आपको बताया था एंडीज के जस्ट पीछे आपके बहुत सारे एंडीज दिखाया था ना मैंने आपको, ये देखो कहां गया एंडीज, दिखाया था ये, ये देखो एंडीज के जस्ट पीछे आपके माउंटेन रेंज, ये जस्ट पीछे आपके ज्वालामुखी की घटनाएं हो रही थी। ये भूकंप हो गया, अभी हम देखेंगे ज्वालामुखी। तो कहता है महाद्वीपीय या महाद्वीप। देखो फोल्डेड माउंटेन कब बन रही है, ये बात ध्यान रखना बेटा, फोल्डेड माउंटेन दो ही सिचुएशन में बन रहा था, या तो एक महाद्वीपीय थी, दूसरी भी महाद्वीपीय, एक महासागरीय थी और दूसरी महाद्वीपीय। तो कहता है अगर कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट अभिसरण में मोटी महाद्वीपीय क्रस्ट मैग्मा के बहिर्प्रवाह को रोकती है तो मैग्मा क्रस्ट के भीतर ही जमा हो जाता है। मैंने क्या बोला था, ये प्लेट नीचे आई, दो सिचुएशन होंगे इस, रुको, दो सिचुएशन होगी, एक प्लेट है ये, ये प्लेट है, ये आपकी प्लेट क्षेपित हुई यहां पे, यहां पे दो सिचुएशन होगी। यहां पे जब ये पिघल कर ऊपर आई, दो, अगर ये बहुत ज्यादा कठोर है, है ना, तो ये जितना भी मैग्मा है कुछ कुछ यहीं जमा हो जाएगा, आंतरिक आंतरिक भागों में जमा हो जाएगा प्लेट के अंदर ही। लेकिन अगर ये प्लेट कमजोर है तो इसको तोड़ के बाहर निकल जाएगा, यही तो बोला है इसने। तो यहां पे यही कहना चाह रहा है, मोटी महाद्वीपीय क्रस्ट मैग्मा के बहिर्प्रवाह को, मैग्मा को बाहर आने से रोकती है, तो मैग्मा क्रस्ट के भीतर ही जमा हो गया, मैग्मा यहां पे अंदर ही जमा हो गया। आप पढ़ते हो ना, ज्वालामुखी से निर्मित आंतरिक स्थलाकृतियां, बैथोलिथ, फैकोलिथ, लैपोलिथ, सिल, डाइक, वो बेटा सब आंतरिक है, यानी कि वो प्लेट इतनी मजबूत थी कि उसको तोड़ के बाहर नहीं निकल पाया, वो अंदर ही जमा है। और महाद्वीपीय महासागरीय अभिसरण में अगर एक प्लेट कॉन्टिनेंटल है, दूसरी ओशियनिक है, तो जितना तलछट है जो उसके किनारों पे है और क्षेपित प्लेट के पिघलने से मैग्मा बनता है, जो कम मोटी महाद्वीपीय क्रस्ट के माध्यम के सतह पर निकल जाता है। अगर आपकी एक प्लेट कॉन्टिनेंटल है, एक ओशियनिक है, ओशियनिक नीचे गई, कॉन्टिनेंटल कमजोर है, तो उसको तोड़ के मैग्मा बाहर निकल के आएगा। ये देखो, एक ओशियनिक क्रस्ट है, एक कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है, ये ये इसके नीचे चली गई, ये आपका कॉन्टिनेंटल लिथो या ये आपका लिथोस्फीयर कमजोर था, ये आंशिक पिघलन हुआ, पिघल के ये बाहर यहां पे आपको कोटापेक्सी, चिम्बराजो आपको एंडीज में देखने को मिल रहा था। बात समझ में आई? यहां पे आपको बहुत सारे ज्वालामुखी देखने को मिल सकते हैं। यहां पे तो आपको फोल्डेड माउंटेन मिलेंगे, ये सब तो किनारे पे मिलेंगे फोल्डेड माउंटेन, और किनारों के जस्ट पीछे इन पर्वतों के आंतरिक भागों में आपको ज्वालामुखी देखने को मिलेंगे। तो ज्वालामुखी और फोल्डेड माउंटेन, भूकंप और फोल्डेड माउंटेन, महाद्वीपीय किनारे और फोल्डेड माउंटेन। प्रश्न देखो अभी क्या कह रहा है, क्या कारण है, क्या कारण है कि संसार का वलित पर्वत फोल्डेड माउंटेन महाद्वीपों के सीमांतों के साथ मिलता है? क्यों मिलता है? क्योंकि प्लेट के मार्जिन्स है, या तो दोनों प्लेट महाद्वीपीय है या एक प्लेट महाद्वीपीय एक प्लेट महासागरीय।
आपकी भारी प्लेट क्षेपित होती है, यहां पे जो सेडिमेंट होता है उस पे संपीड़नात्मक बल पड़ता है और वो फोल्ड होके फोल्डेड माउंटेन बना लेती है। चलो बन गए। वलित पर्वतों का वैश्विक वितरण और भूकंप और ज्वालामुखी के बीच का क्या कोरिलेशन है, हमने देख लिया इनका कोरिलेशन कैसा था। अब ये बताओ इस क्वेश्चन को टैकल करोगे या नहीं? डन, टैकल कर पाओगे ना अभी इसको? जल्दी से बताओ। अब इसको, इस क्वेश्चन की जो डिमांड है बेटा, साढ़े बारह नंबर का क्वेश्चन है ये, है ना। कम से कम जब वो पूछता था, जब वो आपके साढ़े बारह बारह नंबर के बीस क्वेश्चन पूछता था UPSC, तब वो ढाई सौ हो जाता था, है ना। अभी अगर नए वाले पैटर्न में पूछेगा तो इसको पंद्रह नंबर में पूछेगा, फिफ्टीन मार्क्स में पूछेगा, यानी कि टू एंड हाफ पेज देगा आपको लिखने के लिए। इस क्वेश्चन के अंदर कम से कम, अगर मैं कहूं कम से कम चार डायग्राम रिक्वायर्ड है। चार डायग्राम कौन सा? एक तो वलित पर्वतों का विश्व वितरण दिखाना होगा। वलित पर्वतों का विश्व वितरण कैसे दिखाओगे आप, कैसे दिखाओगे? ये आपका मैप बनाना होगा आपको, दक्षिणी अमेरिका बनाओगे यहां पे, यहां पे आप नॉर्थ अमेरिका बनाओगे, फिर आपको यहां पे अफ्रीका बनाना होगा, यहां से आप दिखाओगे ये इंडिया आ गया। इस तरह से आप इस डायग्राम को बनाओगे, यहां पे दिखाओगे ऑस्ट्रेलिया दिखा देना ऐसे, और यहां पे आप दिखा देना अंटार्कटिका। चलो इसको बॉक्स में बंद कर देंगे। डायग्राम जब भी बनेगा बॉक्स में बंद होगा, ये बात ध्यान रखना, जब भी बनेगा बॉक्स में बंद होगा। फिर यहां पे दिखा देना कि ये आपका रॉकीज है, ये आपका एंडीज है, ये आपका, ये आपका आल्प्स है, ये एटलस है आपका, और ये आपका हिमालय है। एक डायग्राम तो ये है। सेकंड डायग्राम क्या बनेगा? सेकंड डायग्राम आपका जो ये वितरण दिखा दिया आपने, सेकंड डायग्राम में आप प्लेट्स के मूवमेंट दिखाओगे। प्लेट कितने तरह की होती है, है ना, प्लेट के मूवमेंट्स दिखाओगे। आप दिखाओगे प्लेट या तो क्या कर रही थी, एक दूसरे के नजदीक आ रही है, या तो प्लेट एक दूसरे के नजदीक आती है, ये एक डायग्राम, या आपकी दो प्लेट एक दूसरे से दूर जा रही थी, ये ऐसे गई, ये वाली ऐसे गई, ये दूसरा डायग्राम, यहां पे आपकी कटके बन रही थी। तीसरा डायग्राम क्या था वो आपका कि प्लेट के मार्जिन्स आप बता सकते हो। तो यहां पे आपको कंजर्वेटिव मार्जिन दिखाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो आपसे क्या बात पूछ रहा है, वो आपसे फॉल्डेड माउंटेन पूछ रहा है, तो हम सीधा ये वाला भी इग्नोर कर देंगे, है ना, इसको भी इग्नोर कर देंगे। इस वाले डायग्राम को सिर्फ इसी को रखेंगे कि दो प्लेट एक दूसरे के नजदीक आ रही है और यहां पे तीन तरह का इंटरेक्शन होगा, या तो महाद्वीपीय महाद्वीप प्लेट इंटरेक्ट करेगी, या आपकी ओशियनिक ओशियनिक करेगी, या ओशियनिक कॉन्टिनेंट प्लेट का यहां पे इंटरेक्शन होगा। ये डायग्राम भी इसका रिक्वायर्ड है, कर लेंगे। आप बताओ अभी इस क्वेश्चन का आंसर लिख पाओगे आप? ओके कर लेंगे, बच्चे जवाब दे रहे हैं। ओके, इस क्लास का जो आपको पीडीएफ मिलेगा स्टूडेंट्स, वो पीडीएफ मिलेगा आपको, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है unacademy अंडरस्कोर naveen tanwar, यहीं पे आप अपने आंसर भी भेज सकते हैं, पीडीएफ बना के, नीट एंड क्लीन पीडीएफ बना के भेज सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपको इस तैयारी में किसी भी तरह का कोई डाउट है, आप यहां पे मैसेज कर सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लेना है, चाहते हो कि आपकी UPSC की ये पूरी जर्नी, आंसर राइटिंग हुआ और geography, आपका environment, ethics, disaster management, essay writing, बहुत सारे सेगमेंट मैं डील करता हूं। और तो आपको अगर सब्सक्रिप्शन लेना है तो NAVEEN1 कोड लगा के आप इस सब्सक्रिप्शन को ले सकते हैं। दूसरी बात ध्यान रखना, 9 दिसंबर से unacademy के सब्सक्रिप्शन की फीस बढ़ जाएगी। 9 दिसंबर 2021 इस तारीख से unacademy का सब्सक्रिप्शन का फीस बढ़ रहा है। जिस भी बच्चे को सब्सक्रिप्शन लेने का जिसने मन बनाया है, प्लान किया है, वो 9 दिसंबर से पहले पहले सब्सक्रिप्शन ले ले, ज्यादा फीस नहीं देना पड़ेगा। अदरवाइज मैं भी वही हूं, आप भी वही हो, सब कुछ सेम है, बस एक ही चीज बदल जाएगा और वो है पैसा। तो पैसा इंपॉर्टेंट है, उसको बचाना चाहिए।
तो आप समय रहते सब्सक्रिप्शन ले। जो भी बच्चा लोन के थ्रू, याद रखना लोन के थ्रू सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है, पहले लोन लेने से पहले एक बार मुझसे टेलीग्राम चैनल पे आप इंटरेक्ट कर ले, मैं आपको सारा प्रोसीजर समझा सकता हूं वहां पे। और ओवरऑल अगर आपको सब्सक्रिप्शन भी लेना है, आपको लिंक चाहिए, सब के सब आपको मेरे इस टेलीग्राम चैनल पे मिलेंगे, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में भी मिलेंगे। ओके गाइज, उसके बाद जो भी जिसका भी geography ऑप्शनल है, भूगोल जिसका वैकल्पिक विषय है, भूगोल, देखो UPSC की तैयारी कर रहे हो, ऑप्शनल की तो आपको तैयारी करनी ही होगी, वरना तैयारी हमारी अधूरी रहेगी। तो भूगोल अगर आपका वैकल्पिक विषय है तो ऑलरेडी unacademy प्लस पर मेरा geography ऑप्शनल का बैच चल रहा है, आप उसको जरूर ज्वाइन कीजिए, वहां से आपको काफी बेनिफिट मिलने वाला है। बहुत ज्यादा इनोवेशन, बहुत अच्छी अप्रोच, कैसे ऑप्शनल को करंट अफेयर, देखो जैसा UPSC का नया डिमांड है ना कि वो ऑप्शनल में भी करंट अफेयर को लेके आ रहा है, करंट के एग्जाम्पल्स पूछ रहा है। सेम इस तरह के session चल रहे हैं हमारे geography ऑप्शनल के, जहां आपको पूरा geography करंट अफेयर में भी उसका जो पूरा पार्ट है वो भी समझ में आएगा, और करंट अफेयर के साथ बहुत शानदार और अद्भुत उसका समायोजन करके पढ़ाया जा रहा है। तो आप इस बैच को जरूर ज्वाइन करें जिसका भी geography ऑप्शनल है। और जो बच्चा नया बच्चा है, नया नया सब्सक्रिप्शन लिया है, 1 दिसंबर कल से परसों से मेरा बैच चल रहा है, एथिक्स का कंप्लीट कोर्स मेरा चल रहा है प्लस के ऊपर, आप उसको भी देख सकते हैं। ओके, आज का session यही एंड करेंगे। इवनिंग वाली क्लास अभी नहीं होगी, आज भी कोई विशेष आ, मुझे कारण है जिसके चलते मैं इवनिंग वाली स्पेशल की क्लास नहीं ले पाऊंगा। कोशिश करूंगा कि मंडे से हमारी इवनिंग वाली क्लासेस चले। और आज का session बस यही समाप्त करते हैं। अपना ख्याल रखना, अच्छे से आंसर लिखना, टेलीग्राम चैनल पे भेजना और अपना और अपने परिवार का ख्याल रखना। Bye bye, take care.